श्रीम अद्वाल मिकी रामायन पहला अध्याय श्रीम अद्वाल मिकी रामायन महात्मया प्रथम अध्याय श्लोक संख्याच्चाः रामाया रामभद्राया रामचंद्राया वेदसे रगुनाथाया नाथाया सिदाया पतये नमहा श्लोक और अनुबाद रिष्या उचुहु भगवान सर्वमाख्यातं द्यत्प्रष्टं विदुषा त्वया संसार पाशा वद्दानं दुखानी सुबुहुनिचा इसका अनुबाद इस प्रकार है रिष्यो ने कहा भगवान आप विद्वान है ज्यानी है हमने जो कुछ पूछा था वे सब आपने हमें भली भाती बताया है संसार बंदन में बंदे हुए जीवों के दुख बहुत है तो स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल नौलेज रिवील में साथ ही हमें जवाब में सब कुछ जानने को मिलता है जिग्यासा बहुत महत्वपूर्ण है जानेंगे नहीं तो जवाब कैसे मिलेगा कोई अपने आप तो बता नहीं देगा और इसलिए जिग्यासा की है तो उसको बताया जा रहा है सूत गोस्वामी जी के द्वारा और ये रिशी भी कोई मूर्ख नहीं है जब जवाब समझ में आता है तो उससे हट कर उससे उपर उठ कर सवाल ही वो सब पूछते हैं मतलब कि कोई जिग्यासा होगी तब ही सवाल पूछे जाएंगे और वो उससे रिलेटिड होना चाहिए यह प्रसंग चल रहा है भगवान राम के बारे में और आप आगे आगे देखना की रिशी जो सब हैं जो रिशी गण हैं वो कैसे गुणगान के शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं और क्या जीवन की वास्तविक्ता को बता रहे हैं आप आगे श्रवन करेंगे यह सब रिशी गण कोई कमर नहीं है यह सब रिशी गण कोई न्यू कमर नहीं है नए नवेले नहीं हैं जो कुछ भी नहीं जानते और इन सब रिशी गण की काफी उमर भी हो गई है और यह सयाने हैं समझदार हैं और तभी कोई व्यक्ति ऐसी बात कर पाता है जो भी ज्यान है वो हवा में नहीं है बलकि पालन करने में हैं उनके आचरन में हैं और अनुभव भी है उन्हें और इसका साक्षादकार भी है रियलाइजेशन भी है उनको इस नौलेज का रिशी गण कहते हैं कि आप तो ग्यानी हैं और इससे पहले शब्द कहा वह है आप विद्वान हैं मींज एक्सपर्ड और नौलेजिबल आगे वह कहते हैं कि आपने जो कुछ हमें बताया वह हमारे पूछने पर आपने बताया है और हम उससे संतुष्ट भी हैं संतुष्ट होना बहुत जरूरी है नहीं तो कुछ लाब नहीं होगा ना तो हम आगे इस ग्यान को ले पाएंगे और जैसे देखा कुछ समझा केहने का ताथ परे जैसे देखा कुछ समझा कुछ बोले कुछ और हुआ कुछ फिर मिला कुछ और बात बनी कुछ और लिखे नुसिर पड़े खुदा आगे जो रिशिगन बहुत ही गहरी बात बता रहे हैं और वो बात है कि संसार में बंधन में बंदे हुए जीवों के दुख बहुत हैं और सोचने वाली बात है कि इन सब रिशिगनों को क्या आवश्यक्ता थी कि वो इस बारे में अपनी चिंता व्यक्त करते तो इसका जवाब है कि साधू संतो कासर में सुभाव होता है कि परदुख दुखी दूसरों को कष्ट में देखकर दुखी होना और इसी कारण से जब भगवत गीता में भगवान आजुन को कहते हैं कि दुखालयम अशाश्वतम यह संसार दुखों का घर है परंतु मनुष इस संसार को करता मानता है और इस शलोक में भगवान कृष्ण अर्जुन को बताते हैं कि कि प्रिक्रिती क्रियमानानी गुने कर्मानी सर्वशा अहंकार विमूडा आत्मा करता हम इती मन्यते अर्थार्थ जो असली सादू है वे तो खुद मुक्त होता है और दूसरों को मुक्त करना चाता है मुक्त होते हुए देखना चाता है और मुक्त देखना चाता है यही वे करता है और हमें लगता है कि वे हमें संसार में पता नहीं कौन से कामों में उलज़ा रहा है परंतु बंदा हुआ मनुश्य क्या जाने इसलिए बेचारे उल्जे रहते हैं बहुत भाग्यवान हैं वो लोग जो मुक्त हुए हैं और दूसरों को भी करना चाहते हैं हमें ऐसे सच्चे साधूं का शास्त्रों के अनुसार उनको पहचानना चाहिए और दृड़ता के साथ पालन करना चाहिए उनके दियेवे मार्क दर्शन का ताकि हम भी इस बहुत इक संसार से संसार सागर से पार पास सकें